नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे रेशम यानी कि silk के बारे में। रेशम से काफ़ी सारी चीज़ें बनती हैं, जैसे कि sari, dresses, shirts, office tie, घर के पर्दे, ज़मीन की कारपेट, पलंग की चादर और बाकी चीज़ें बनाने के लिए रेशम का उपयोग किया जाता है। रेशम के धागे हमारे लिए सिर्फ उपयोग का साधन बन चुके हैं, मगर एक जीव जंतु जिन्हें silkworms कहते हैं, उनके लिए इन धागों का अलग ही महत्व है। इनका जीवन अंडे के रूप से शुरू होता है। स्त्री silk मॉथ शहतूत के पत्तों पर, जिन्हें मलबरी के पत्ते भी कहा जाता है, उन पर अंडों को बिछाती हैं। अंडों से निकलकर वह कीड़ों का रूप लेते हैं, तभी उन्हें लार्वे भी कहा जाता है। शुरुआत में वो बहुत ही छोटे होते हैं, फिर धीरे-धीरे उनका आकार बढ़ता है। जब ये कीड़े बड़े हो रहे होते हैं, वे शहतूत के पत्ते खाते हैं। कुछ वक्त पत्तों को खाने के बाद उनके आराम करने की बारी आती है। हमें जैसे सोते वक्त एक चद्दर की ज़रूरत होती है, वैसे ही इन्हें अपने आराम के लिए एक छोटा आसरा बनाना होता है। ये कीड़े एक चिपचिपा सा तूख जैसी चीज़ बनाते हैं। वह अलग-अलग दिशाओं में अपना सर घुमाकर इस चिपचिपे से चीज़ से अपने चारों ओर एक आसरा बनाते हैं। इसे कोकून कहते हैं। इस वक्त उनके आसरे के अंदर उनके शरीर में बदलाव होते रहते हैं, जिससे कि वह सारे अडल्ट यानी कि वयस्क मॉथ बन सके। कोकून में कुछ देर रहने के बाद वह मॉथ बन चुके होते हैं और कोकून से बाहर निकलकर अपनी सफ़र पर निकल पड़ते हैं। तो ऐसी है उनकी जीवन कथा। दोस्तों, अब जानते हैं दूसरे कुछ राज। सेरीकल्चर ऐसा एक तकनीक है जिसमें काफ़ी सारे कीड़ों को पैदा किया जाता है, जिससे कि उनके बनाए गए कोकून में हमें लाभ हो। आम तौर पर बॉम्बिक्स मोरी यह silk मॉथ का इस्तेमाल किया जाता है। बॉम्बिक्स मोरी पैदा किए जाते हैं, पर ये सारे उड़ नहीं पाते। पुरुष और स्त्री मॉथ का संभोग होता है, फिर स्त्री मॉथ अंडे देती हैं। दोस्तों, अंडे देने के बाद स्त्री मॉथ जीवित नहीं रहती। ये मॉथ्स कोकून से निकलने के बाद तकरीबन सिर्फ एक हफ्ते तक जीवित रहते हैं। अंडों से जब कीड़े निकलते हैं, इन कीड़ों को शहतूत के पत्तों से भरे ट्रेस पर रखते हैं।
लगातार पत्तों को खाने के बाद आप सभी जानते हैं उनको आराम की ज़रूरत होती है, इसलिए वो अपने इर्द गिर्द कोकून बनाते हैं। इसी आश्रय के अंदर उनका शारीरिक बदलाव होता है, जिससे कि वह मौत बन पाए। दोस्तों, साधारण तौर पर एक प्यूपा आश्रय में कुछ वक्त तक रहकर मौत बन जाता है और वह बाहर आना चाहता है। बाहर आने के लिए वो अपने कोकून को चबाता है। इसे क्या होगा कि ज़्यादा रेशम इकट्ठा नहीं हो पाता है। यहीं पर बात बदलती है दोस्तों। रेशम ज़्यादा मात्रा में मिले, इसलिए कीड़े जब कोकून के अंदर होते हैं और उनके मौत बनने से पहले ही उनको उनके आश्रय के साथ ही मार दिया जाता है, ताकि उनके आश्रय से हम रेशम ज़्यादा मात्रा में इकट्ठा कर सकें। कीड़ों को उनके कोकून के साथ उबलते हुए पानी में डाला जाता है। इसी गर्माहट से धागे आसानी से निकलते हैं। इस धरती पर जितने भी प्राणी हैं, हमको भी मिलाकर सबका अपना अपना महत्व है, छोटे कीड़ों से लेकर विशाल हाथी तक। हर किसी को जीने का अधिकार है, भले ही वो एक कीड़ा क्यों ना हो। और हाँ दोस्तों, हमेशा हमें ज़रूरत के अनुसार ही ख़रीदारी करनी चाहिए। हमें चीज़ों का पुनः प्रयोग यानी रीयूज़ करना चाहिए और चीज़ों को बांटते रहना चाहिए ताकि इस धरती के संसाधनों यानी कि रिसोर्सेज का अधिक उपयोग ना हो। हमारे पास जो silk की साड़ियाँ या दूसरी silk की चीज़ें हैं, हम उन चीज़ों का इस्तेमाल कर सकते हैं और भविष्य में silk की चीज़ें ना खरीदने की कोशिश कर सकते हैं। आइए न्याय का रास्ता अपनाएँ और वीगन बनें। धन्यवाद।